हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। आप जो ये क्वेश्चन पेपर अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, ये हमें The E Nub के किसी स्टूडेंट ने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर में शेयर किया था। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में इसके क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले अगर हम अपने पहले क्वेश्चन को देखें तो पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, पुनर्जागरण काल से क्या अभिप्राय है, आधुनिक विश्व में व्यक्तिवाद और ज्ञानोदय की आलोचना कीजिए। इस क्वेश्चन के अंदर में दो चीजें पूछी जा रही हैं। पहला आपका पुनर्जागरण काल आ जाता है, आपको पुनर्जागरण काल को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। दूसरे पार्ट के अंदर में आपको देखने के लिए मिलेगा व्यक्तिवाद और ज्ञानोदय। सबसे पहले अगर हम पुनर्जागरण को देखें तो पुनर्जागरण काल की शुरुआत चौदहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी के बीच में मानी जाती है। पुनर्जागरण वर्ड का मतलब होता है फिर से जगना। ये इतावली के रेनेसा वर्ड से लिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप डिटेल में समझो कि पुनर्जागरण की जरूरत क्यों पड़ी, क्या पुनर्जागरण का मतलब है, किसको यहाँ पे फिर से जगने के लिए कहा जा रहा है, तो फिर से जगने के लिए यहाँ पे लोगों को कहा जा रहा है, आम जनता को कहा जा रहा है। आम जनता को जगने की जरूरत क्यों है? आम जनता एक मध्य युग के अंदर में फंसी हुई है, मध्य टाइम पीरियड है, मिडाइवल टाइम पीरियड के अंदर में फंसी हुई है। मिडाइवल टाइम पीरियड को अगर वो पार करेंगे तो आधुनिक विश्व में एंटर कर पाएंगे, ठीक है। आधुनिक विश्व, आधुनिक विश्व मतलब क्या? विज्ञान का विश्व, जहाँ पे ज्ञान की जरूरत है, विज्ञान की जरूरत है, सांस्कृतिक साहित्यिक महत्व की जरूरत है, जिसके लिए उनको मध्य युग से निकालकर आधुनिक विश्व में एंटर करने। अब ऐसा क्या हुआ, क्या चल नहीं पा रहे, जो आधुनिक विश्व के अंदर में चल नहीं पा रहे, क्या दिक्कत है, पुनः जागरण करने की जरूरत पड़ रही है। तो लोगों के ऊपर में कहीं ना कहीं साहित्यिक जो ज्ञान है, बौद्धिक ज्ञान है, खत्म हो चुका है, वो उसकी वैल्यू खत्म हो चुकी है, उनके ऊपर में अंधविश्वास की परतें आ चुकी हैं, पुनः जागरण करने की जरूरत है, जन जागृति लोगों के अंदर में लाने की जरूरत है, जिसके बाद यहाँ पे पुनः जागरण काल स्टार्ट किया गया था। ये कहाँ पे हुआ था? तो प्राचीन रोम और यूनानी, यूनान के अंदर में हुआ। इसका रीजन ये था कि लोगों को साहित्यिक महत्व समझ में आए, जो वहां की साहित्यिक वैल्यू है उसको पुनः जीवित किया जा सके, जिसके कारण से यहाँ पे पुनः जागरण काल का स्टार्ट किया गया। ऐसा नहीं था पुनः जागरण काल के अंदर में कि एक एक व्यक्ति को पकड़कर एजुकेशन दिया जा रहा था, ऐसा नहीं। जो उनकी साहित्यिक महत्व है ना, सांस्कृतिक महत्व है, जो बौद्धिक महत्व है, वो लोगों तक पहुंचाया गया, उसको पुनः जीवित किया गया। इस कारण से इस काल को पुनः जागरण का कहा जाता है। इस काल का मोटिव ये था, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, जो मध्य, जो मध्य मतलब मध्य काल था, मध्य काल से निकलकर पूरे देश राष्ट्र को मध्य काल से निकालकर आधुनिक विश्व में प्रवेश किया जा सके, इसका मेन मोटिव ये रखा गया था। पश्चिम के राष्ट्र मध्य युग से मिलकर, मध्य युग से मिलकर या निकलकर, ठीक है, आधुनिक विश्व में एंटर कर सके, इसके लिए ये पुनर्जागरण काल स्टार्ट किया गया था। ठीक है, समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं। आपका सेकंड टॉपिक जो आपका आता है व्यक्तिवाद और ज्ञानोदय के बारे में। अगर आप व्यक्तिवाद ज्ञानोदय के बारे में बात करो तो ज्ञानोदय का मतलब क्या होता है? ज्ञान की प्राप्ति करना। प्रबोधन का युग भी कहते हैं इसे, ज्ञानोदय भी कहते हैं, बौद्धिक युग भी कहते हैं इसको। तो ज्ञान की प्राप्ति करना, नॉलेज की प्राप्ति करना, इसका मेन मतलब बनता है। अब यहाँ पे जरूरत क्या पड़ा, लोगों के पास में ज्ञान नहीं था, क्यों ज्ञान उदय की जरूरत पड़ी, क्यों लोगों के अंदर में जन जागृति लाना है, क्या वो ज्ञान देना है, क्या ऐसा दिक्कत आ गई। कम, कम से कम अपने माइंड में क्वेश्चन ये भी आएगा आपके माइंड में।
तो यहाँ पे क्या था, धर्म की जो प्रधानता बहुत ज्यादा था, धार्मिक प्रधानता लोगों के बीच में बहुत ज्यादा थी, धर्म के ही पूरा बोलबाला था, धर्म के ही कंट्रोल में लोग थे। लोग जो थे ना, आम जनता जो थी वो धर्म के कंट्रोल में थी, बस में थी, जिसके कारण से जो धर्म ने बोला वही चीज किया जाता था। धर्म का मतलब यहाँ पे क्या है, चर्च व्यवस्था से है, चर्च का पूरा बोलबाला यहाँ पे देखा जाता था, चर्च के कंट्रोल में ही सामान्य जनता थी और चर्च के ही दबदबे में जो दबदबा था ना आम जनता के बीच में चर्च का था। अगर चर्च ने बोल दिया कि रात हो गई, रात हो गई है तो रात हो गई है, सूरज पूरब से नहीं पश्चिम से उगता है तो पश्चिम से उगता है, इस तरह से पूरा बोलबाला चर्च का चलता था और लोग जो थे चर्च के दबदबे में थे। जिसके बाद यहाँ पे ज्ञानोदय की शुरुआत की गई। ज्ञानोदय का मतलब क्या है? ज्ञानोदय का मतलब है कि धर्म के बंधन को तोड़कर, जो आपका धार्मिक बंधन है जो आपको रोक रहा है आगे बढ़ने से, आधुनिक विश्व में एंटर करने से, तो धर्म के बंधन को तोड़कर, धर्म के बंधन को हटाकर, मनुष्य अपने जाति व्यवस्था को तोड़कर स्वतंत्र होकर स्वतंत्र विचारों से सोचने समझने का जो अवसर है ना उसको फायदा उठा सके, सोच समझ सके स्वतंत्र विचार से कि आप क्या हो, किस लिए आए हो, क्यों है, क्या मोटिव है, मतलब आगे बढ़ सको, तरक्की कर सको, विकास कर सको, आधुनिक विश्व में एंटर कर सको, जिसके कारण से यहाँ पे ज्ञानोदय का स्टार्ट किया गया। दोनों एक दूसरे के लिए जरूरी है। पुनः जागरण काल के बाद सबसे पहले उनका जो जन जागृति है ना, लोगों के अंदर में बौद्धिक ज्ञान, साहित्यिक ज्ञान, उसको जीवित किया गया कि नॉलेज के लिए पहले चीजें तो आए, फिर उसके बाद यहाँ पे ज्ञानोदय लोगों तक आया गया कि आपके पास जो अंधविश्वास की परतें आपके ऊपर में आ गई है ना, चारों तरफ जो अंधेरा छा गया है आपके सोच के, उसको हटाया जा सके, आप स्वतंत्र होकर सोच सको, यहाँ पे ज्ञानोदय लाया गया। यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है कि ज्ञानोदय के अंदर में आ, ओ, मतलब चिन्ह जो आलोचक थे क्या थे, तो अगर आलोचकों के बारे में बात किया जाए ना तो कौन कौन से इसके आलोचक रहे, तो रोमांटिक चिंतक इसके आलोचक के तौर पे जानते जाने जाते हैं। नित्से, ठीक है, नित्से ये सारे इतिहासकार हैं, नित्से आलो, आलोचकों के तौर पे जा, जाने जाते हैं। कार्ल मार्क्स हो गए, ठीक है, उत्तर आधुनिकतावाद के जो इतिहासकार थे वो इनके आलोचक के तौर पे आते हैं। तो आप यहाँ पे व्यक्तिवाद और ज्ञानोदय के आलोचक के तौर पे, ठीक है, इनको बता सकते हो, इनको एक्सप्लेन कर सकते हो, इनकी आइडियोलॉजी को दिखा सकते हो। साथ ही साथ अगर मैं देखूं व्यक्तिवाद क्या होता है, तो व्यक्तिवाद का मतलब क्या होता है कि इसमें ना ईश्वर का कोई ठेकेदारी ना हो, ठीक है, ऐसा नहीं है कि ठेकेदारी व्यवस्था कर दी है, किसी एक के कंट्रोल में ईश्वर है, अगर उसने बोला है रात तो रात, आप पूजा नहीं कर सकते, उसने बोल दिया तो नहीं कर सकते। ऐसा ईश्वर किसी के कंट्रोल में है, ईश्वर मतलब सबका, भगवान मतलब सबका, चाहे कोई सा भी भगवान हो, चाहे आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख, ईसाई, किस, किसी कुछ भी हो, भगवान मतलब सबका, किसी एक का आधिपत्य ना हो उसके ऊपर में, किसी एक का ठेकेदारी व्यवस्था ना चले, ठीक है, ये चीजें करी गई। और ज्ञानोदय का मतलब यही था। ज्ञानोदय से पहले की अगर आप व्यवस्था देखोगे तो अंधकार युग के तौर पे देखा जाता था। अंधकार युग मतलब क्या कि जहां पे चर्च व्यवस्था का पूरा दबदबा था, लोगों के ऊपर में कंट्रोल था, लोग उनके बंधन में बंधे हुए थे, उनका जो स्वतंत्र विचार आने चाहिए लोगों के मन में, जो स्वतंत्र रूप से सोच सके, वो चीजें नहीं देखी जाती थी, जिसके कारण से यहाँ पे ज्ञानोदय की जरूरत पड़ी। ठीक है, समझ में आता है। देखो दोनों क्वेश्चन को मैंने आपको समझाने की कोशिश करी एक नॉर्मल इजी लैंग्वेज के अंदर में, जिससे आपको पॉइंट समझ में आए। अक्सर मैंने ये देखा है कि जो इस तरह के टॉपिक होते हैं ना, ज्ञानोदय, पुनः जागरण, ये हमें कंफ्यूज करते हैं। अभी तो इजी लगते हैं पर कई बार ना माइंड में नहीं आते, क्योंकि अगर आप जो बुक का डेफिनेशन पढ़ोगे तो आपके माइंड में नहीं बैठेगा।
बैठने का मतलब ये है कि आप कोई भी टॉपिक ऐसे पढ़ो जिससे आपके माइंड में सेट हो जाए कि आप आगे भी याद रख सको, आगे किसी को समझाना हो, लिखना हो तो आपको लिख सको। अगर आपको नॉर्मल आपको वर्ड का मतलब पता है ना, तो आप अपने तरीके से हिस्ट्री के अंदर में बनाकर भी लिख सकते हो, अच्छे नंबर मिल जाते हैं, पास हो सकते हो आप। ठीक है, समझ में आता है। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और डिटेल में बात करूँ तो अगर आप इस क्वेश्चन पेपर को स्टडी कर रहे हो तो इसमें जितने भी ऑलमोस्ट टॉपिक है ना, सबके वीडियोस ऑलरेडी The E Nub के ऊपर में अवेलेबल है। आप इनके लेसन्स को जाकर देखें, जिससे आप बहुत डीपली और अच्छे से आंसर लिख पाओगे, अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे, आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा। साथ ही साथ मैं ये भी बोलूँगा कि The E Nub के ऊपर में आपको लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस मिलेगी, आप उसको जरूर देखें। अगर आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देख रहे हो तो आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा कि आप नाइन्टी परसेंट सिलेबस एक वीडियो को देखकर कवर कर सकते हो, आपके एग्जाम में अच्छे नंबर बन सकते हैं। ठीक है, क्योंकि लास्ट फाइव ईयर के वीडियोस के अंदर में क्वेश्चन का पैटर्न क्या है वो आपको समझ में आएगा, सबसे ज़्यादा रिपीट करने वाले क्वेश्चन कौन से हैं ये आपको समझ में, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं ये आपको समझ में आएगा। साथ ही साथ उनके आंसर भी बता रखे हैं, किस तरीके से पीछे क्वेश्चन आया था, आगे किस तरीके से आएगा वो एक्सप्लेन कर रखा है, तो आपको बहुत अच्छे तरीके से वो कवर हो जाएगा। तो मैं सजेस्ट यही करूंगा कि The E Nub के ऊपर में जाइए, वहाँ पे इसके प्लेलिस्ट के अंदर में जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके प्लेलिस्ट के अंदर में लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पर की वीडियोस मिल जाएगी, आप उसको जरूर देखें जो आपके लिए बहुत ज़्यादा रहने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर हम दूसरे क्वेश्चन के बारे में जाएं तो दूसरे क्वेश्चन के अंदर में पूछा गया, आधुनिक विश्व में राज्य के सिद्धांत की चर्चा कीजिए। अब राज्य होता क्या है? राज्य मतलब कोई ऐसा क्षेत्र जिसकी सीमाएं हों, ठीक है, जिसके अंदर में कानून व्यवस्था हो, प्रॉपर तरीके से चलता हो, तो उसको हम राज्य बोलते हैं। ठीक है, राज्य के अनुसार मतलब गार्नर के अनुसार एक राज्य के तत्व होते हैं। ठीक है, गार्नर एक इतिहासकार है, ठीक है, जिसने राज्य के बारे में बताया कि राज्य के प्रमुख तौर पे चार तत्व होते हैं। चार तत्व तत्व कौन कौन से होते हैं? सबसे पहले किसी भी राज्य के लिए जरूरी क्या होता है तो एक मनुष्य जो वहां पे रह सके। मनुष्य मतलब ये नहीं कि एक आदमी को भेज दिया चलो भैया तुम रह लो जाकर, तो ऐसा एक आदमी से राज्य नहीं बनता। उसके लिए आपको पूरे समुदाय की जरूरत पड़ेगी, ज्यादा से ज्यादा लोगों की जरूरत पड़ेगी। क्यों जरूरत पड़ेगी? एक व्यक्ति ऐसा भी चाहिए जो राज्य को कंट्रोल कर सके, राज कर सके। दूसरा व्यक्ति ऐसा भी चाहिए जो कानून बना सके। तीसरा व्यक्ति ऐसा भी चाहिए जो कानून को लागू कर सके। तो भैया चार व्यक्ति तो गए, अब किसके ऊपर लागू करोगे? उसके लिए जनता भी चाहिए, तो आम जनता की भी जरूरत पड़ेगी। ठीक है, समझ में आता है। तो गार्नर के अनुसार राज्य के प्रमुख तौर पे चार तत्व होते हैं। पहला तत्व होता है मनुष्य समुदाय, ठीक है। दूसरा तत्व अगर आप देखोगे तो एक प्रदेश के अंदर में जो स्थायी तौर पे जो नियम कानून होते हैं ना, उसकी जरूरत पड़ती है कि क्या नियम है, क्या कानून है। तीसरा अगर आप देखोगे तो आंतरिक संप्रभुता और बाहरी नियंत्रण से स्वतंत्रता, उस क्षेत्र के ऊपर में प्रॉपर तरीके से आपका अधिकार, ठीक है, प्रॉपर तरीके से आपका अधिकार हो, वो आपके राज्य को बताती है। जैसे सपोज करते हैं, हम छोटा सा एकदम छोटा एग्जांपल लेते हैं, छोटे लेवल का। ये मेरा घर है, इसके ऊपर में, इसके अंदर में हम पांच लोग रहते हैं। हेड ऑफ द फैमिली मेरे पापा, ठीक है, mummy papa head of the family हो गए, मान के चलते हैं, मान के मतलब है head of the family mummy papa. अब बाकी जो हम लोग रहते हैं, कोई रूल रेगुलेशन कुछ भी किसी तरह से उन्होंने जो बनाया है नियम कानून घर को लेकर, कितने बजे सोना है, इतने बजे खाना है, ये करना है, वो करना है, ये पूरा नियम कानून है। तो उस नियम कानून के अंतर्गत जो चीजें लागू हो रही है वो हमारे घर के अंदर में लागू हो रही है। अब कहीं बाहर जाकर वो चीजें हमारे ऊपर तो लागू नहीं होंगी ना, कहीं बाहर गए तो अपने हिसाब से रह रहे हैं, चीजें अलग अलग कर रहे हैं, ठीक है, पर वो जो नियम कानून है कहाँ लागू होंगे, इस परिधि के अंदर में जो सीमा है ना उसकी, उसी के अंदर में लागू होंगे। तो उसी के अंतर्गत में जो मतलब पूरा जो आंतरिक संप्रभुता है ना वो जरूरी होता है एक राज्य के कॉन्सेप्ट में, तो यहाँ पे इसकी बात की गई। साथ ही साथ एक स्वतंत्र राजनीतिक संगठन जिसके ऊपर में किसी का दबदबा ना हो, स्वतंत्र रूप से एक प्रॉपर तरीके से उसको रेगुलेट कर सके, चीजें संभाल सके, तो यहाँ पे राजनीतिक संगठन। तो टोटल यहाँ पे चार तत्वों के बारे में बात किया गया गार्नर के द्वारा में, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं तो यूरोपीय चिंतन के अनुसार में यहाँ पे कहा गया जो प्रमुख तौर पे राज्य के लिए क्या चीज जरूरत होता है, तो यूरोपीय चिंतक जो थे उनके द्वारा कहा गया कि निहित भूभाग, एक प्रॉपर तरीके से ना डेडिकेटेड भूमि कि हाँ ये वाला जो एरिया जो है ना इस वाले क्षेत्र का ये वाला राज्य बनने के लिए है, ये वाला जो क्षेत्र ये देश बनने के लिए है, इस तरीके से एक डेडिकेटेड भूमि, जैसे दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली हमें पता है ना भैया कि यूपी और हरियाणा के बगल में जो स्थित छोटा सा राज्य, एकदम छोटा सा बच्चा सा, वो दिल्ली है। तो प्रॉपर एक भूस्थल है हमारे पास में। साथ ही साथ जनसंख्या जो दिल्ली के अंदर में रहती है तीन चार पाँच चार करोड़ के करीब में दिल्ली की जनसंख्या हो चुकी है, ठीक है। साथ ही साथ सरकार जो यहाँ पे जो सरकार चलाती है केजरीवाल दिल्ली के जो मालिक हैं, ठीक है। और संप्रभुत्ता और भारतीय राजनीतिक में चिंतन राज्य मतलब इस संप्रभुत्ता मतलब उसके पूरे किस तरह से क्या डिग्निटी है, सॉवरेनिटी किस तरह से है, उसके बारे में हम बात, कानून व्यवस्था क्या है, किस तरीके से चलती है, रूल रेगुलेशन क्या है, संप्रभुता के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। इस तरीके से यूरोपीय चिंतकों के द्वारा में बोला गया। अगर आप देखोगे भारतीय राजनीतिक चिंतन के अनुसार, अगर भारतीय जो इतिहासकार थे उनके अनुसार क्या कहा गया, राज्य के सात अंग होते हैं, सात प्रमुख तत्व माने गए राज्य के। क्या तत्व माने गए? सबसे पहले राजा जो राज्य को रेगुलेट करे, ठीक है, भारतीय राजनीति के अनुसार। स्वामी, राजा या स्वामी एक ही चीज जो आता है जो राज्य को रेगुलेट करे, जैसे हमारे केजरीवाल जी हो गए, मान लो मुख्यमंत्री हैं वो, ठीक है। मंत्री और अमात्य, जो उसके नीचे में जो मंत्री सब बनते हैं ना, मंत्रिमंडल भैया, जैसे मनीष सिंह सिसोदिया दारू के मंत्री थे, दारू बांट रहे थे दिल्ली में, साथ ही साथ शिक्षा मंत्री भी थे, शिक्षा के लिए उन्होंने बहुत सारे अच्छे कार्य किए, पर दारू के लिए जो दारू पीते हैं उनके लिए भी बहुत लिकर पॉलिसी बनाया था उन्होंने, बहुत जबरदस्त, एक के साथ में एक फ्री, एक एक कार्टून खरीदो दो कार्टून फ्री मिल रहे थे। तो वो जो मंत्री होते हैं वो राज्य को बनाते हैं। साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे सुहद और मतलब किस तरह से कानून व्यवस्था है, सुखी कानून व्यवस्था किस तरह से है, देश के अंदर में क्या कोष व्यवस्था है, ठीक है, पैसा आर्थिक व्यवस्था किस प्रकार का है, दुर्ग और सेना मतलब आपका क्षेत्र किस तरह से, किस तरह से किलेबंदी है, क्या चीजें हैं, और आपके पास सेना व्यवस्था किस प्रकार का है। तो इन सब चीजों से मिलकर एक देश बनता है, एक राज्य बनता है, इसके बारे में बात की जाती है भारतीय राजनीतिक चिंतकों के द्वारा में।
ठीक है, अगर आप आधुनिक राज्य की बात करो, इसके अंदर में जो आलोचक थे, किस किसने क्या सिद्धांत दिया प्रमुख राज्य के सिद्धांत को लेकर आधुनिक विश्व के अंदर में, तो यहाँ पे आते हैं आधुनिक राज्य के अंदर में आपको मैकियावेली के बारे में आपको पढ़ने के लिए मिलेगा कि मैकियावेली ने क्या बोला, ठीक है, हॉब्स ने क्या बोला, मिशेल फूको ने क्या बोला और मार्क्सवादी के द्वारा में क्या बोला गया, आधुनिक चिंतकों के द्वारा में क्या बोला गया, ये आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया जाता है। ठीक है, तो अगर आप इसके अंदर में एक्सप्लेन करोगे ना किस किस के क्या प्रमुख सिद्धांत है, तो सबसे पहले आप एक्सप्लेन करोगे आधुनिक राज्य के क्या सिद्धांत रहते हैं। आधुनिक तौर पर आधुनिक विश्व के अंदर में अगर राज्य का निर्माण किया जाता है तो किसके अंदर में क्या चीजें आप बताओगे, वो बताओगे आधुनिक राज्य का कॉन्सेप्ट है क्या, मैकियावेली के द्वारा में क्या बोला गया, हॉब्स के द्वारा में क्या बोला गया, मिशेल फूको फूको के द्वारा में क्या बोला गया और मार्क्सवादी विचारकों के द्वारा में क्या कॉन्सेप्ट रखे गए, ये आपको यहाँ पे एक्सप्लेन। ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं नौकरशाहीकरण, अल्प विकास, संपूर्ण युद्ध, उपभोक्तावाद, उपनिवेशीकरण और गैर राज्य की अहिंसा। अब देखो कोई एक क्वेश्चन जैसा नहीं है, ये पूरा अगर क्वेश्चन को पढ़ोगे ना क्वेश्चन नंबर थर्ड, तो ये कहीं से भी कोई क्वेश्चन जैसा नहीं लगेगा। और इस पूरे चैप्टर के अंदर में ना अलग अलग, इस पूरे क्वेश्चन के अंदर में ना अलग अलग चैप्टर से क्वेश्चन लिए गए। फॉर एग्जाम्पल मैं बताता हूँ, नौकरशाहीकरण अगर आप देखोगे MHI-02 के अंदर में लेसन वाइज जाओगे तो सातवें चैप्टर से नौकरशाहीकरण लिया गया है। अगर आप अल्प विकास के बारे में देखोगे तो ये लेसन नंबर 14 से लिया गया है, सात दूनी चौदह। ठीक है, उसके बाद अगर आप देखोगे संपूर्ण युद्ध का तो ये लेसन नंबर 26 से लिया गया है। ठीक है, उसके बाद ये उपभोक्तावाद, उपनिवेशीकरण, ये सारे आगे पीछे के लेसन हैं। और अगर आप देखोगे ये गैर वाला ना, गैर राज्य, तो यहाँ पे ये बारहवें लेसन से। इस तरह से मतलब ना आगे पीछे ऊपर नीचे से ना सारे क्वेश्चंस बनाकर ये एक में डाल दिया गया। तो ये कोई प्रॉपर क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, यहाँ पे अलग अलग टॉपिक है, ये टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन भी बनकर आता है और इसके अंदर में एक प्रॉपर क्वेश्चन भी बनकर आता है। तो मैं सजेस्ट ये करूंगा कि इस वीडियो को तो देखें ही देखें, साथ में मैंने और इंपॉर्टेंट टॉपिक की वीडियोस बना रखी है उसको देखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो बना रखा है उसको देखें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। इसके अंदर मैंने थोड़ा अटपटे तरीके से ना दो चार चार पांच पांच चैप्टर को मिलाकर बनाया गया, तो ये उतना यूजफुल नहीं रहने वाला है। पर यहाँ पे अलग अलग टॉपिक पढ़ोगे तो एक मतलब कम क्वेश्चन में ज़्यादा टॉपिक कवर हो जाएंगे, तो ये एक प्लस पॉइंट यहाँ पे मिलेगा आपको। अब सबसे पहले हम एक एक करके देखते हैं, डिटेल में बात करते हैं सभी टॉपिक के ऊपर में। यहाँ पे सबसे पहले आ जाता है नौकरशाहीकरण के बारे में। नौकरशाहीकरण होता क्या है, तो ब्यूरोक्रेट्स कहते हैं इंग्लिश के अंदर में। उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में राज्यों का जो आधुनिकरण स्टार्ट हुआ, आधुनिकरण का आरंभ हुआ, वहां से ये ब्यूरोक्रेट्स का सिस्टम, नौकरशाहीकरण का सिस्टम आ जाता है। आधुनिक राज्य का एक महत्वपूर्ण घटक के तौर पर नौकरशाहीकरण को देखा जाता है। सॉरी, नौकरशाहीकरण का जो अर्थ होता है ना, निर्णय लेने की प्रक्रिया या केंद्रीकरण कहा जाता है कि किस तरीके से निर्णय लिया जा सकता है, किस तरह का निर्णय का केंद्रीकरण किया जाता है, एक जगह पे सेंट्रलाइज कर दिया जाता है निर्णय को, किसी भी फैसले को, तो इसी को हम नौकरशाहीकरण के तौर पे देखते हैं।
भारत के अंदर में अगर आप नौकरशाही व्यवस्था देखोगे तो जितने भी I S I P S officer हैं, ठीक है, यूपीएससी क्लियर करने के बाद जो ऑफिसर बनते हैं, कलेक्टर बनते हैं, विदेश के जो सचिव बनते हैं, वो सारे कहीं ना कहीं नौकरशाहीकरण के पार्ट हैं। I S I I S I P S officer जितने भी है सारे नौकरशाहीकरण के पार्ट हैं। जितने भी बड़े व्हाइट कॉलर जॉब के अंदर में आते हैं, बड़े बड़े पोस्ट जो हैं वो नौकरशाहीकरण के पार्ट है। उनका काम क्या है? तो जो भी कानून व्यवस्था सरकार के द्वारा में बनाई गई वो लोगों तक पहुंचाना, जो भी सरकार की सुविधाएं वो लोगों तक सही रूप में पहुंचाना, सही तरीके से करना, पूरे मैनेजमेंट को हैंडल करना, ठीक है, पूरे मैनेजमेंट को संभालना, ये प्रमुख तौर पे उनके कार्य होते हैं। ठीक है, तो नौकरशाहीकरण समझ में आता है। दूसरा आता है अल्प विकास। अल्प विकास होता है क्या? तो मतलब अल्प विकास मतलब अधूरा विकास, ठीक है, जो पूरी तरह से विकसित नहीं हो पाया, ठीक है, उसको हम अल्प विकास कहते हैं। अब यहाँ पे बोलो अल्प विकास का मतलब क्या है, तो ये अलग चैप्टर का है। अल्प विकास का यहाँ पे मतलब ये आता है कि आधुनिक विश्व के जैसे धीरे धीरे जब विश्व तरक्की कर रहा था ना, तो यहाँ पे विश्व बैंक के द्वारा में देशों को लेकर एक पैमाना सेट किया गया कि कौन सा देश विकसित देश है, कौन सा देश विकासशील देश है, कौन सा देश अल्प विकसित देश है। तो इस तरह से अलग-अलग पैमाने सेट किए गए। तो देश के अंदर में क्या दर है, किस तरीके से क्या चल रहा है, विकास का दर कितना है, कितना महत्वपूर्ण है, उसके आधार पर यहाँ पे अल्प विकसित देशों का टैग दिया गया। अल्प विकसित विकास के अंदर में क्या होता है? अल्प विकास के अंदर में होता है निर्धनता की दर कम हो। अगर अल्प विकास देश नहीं है, मतलब कैसे पता चलेगा कोई देश अल्प विकसित है या नहीं है, तो पता चलेगा अगर किसी देश के अंदर में निर्धनता, जो गरीबी है ना, उसकी दर कम हो, मृत्यु दर कम हो, लोग बहुत कम मरते हो, साथ ही साथ साक्षरता दर, एजुकेशन दर ज्यादा हो, ठीक है, उच्च हो साक्षरता दर, प्रजनन दर सही हो, ठीक है, स्वास्थ्य सेवाएं सही हो, ठीक है, मतलब जितनी भी जो मूलभूत चीजें होती है ना, जो प्लस पॉइंट के तौर पे देखी जाती हैं, पॉजिटिव वाइब के तौर पे देखी जाती है, वो सारी चीजें होनी चाहिए। तो उसी के आधार पर हम बोलते हैं कि भैया ये अल्प विकसित देश है या नहीं है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप बताइए कि पाकिस्तान क्या अल्प विकसित देश के अंदर में आएगा या नहीं आएगा। देखते हैं कितने व्यूअर को पता है और क्या उनकी आइडियोलॉजी बोलती है, उसके आधार पर आपको बता। ठीक है, जैसे नॉर्मली अगर एजुकेशन सिस्टम अच्छा है तो वो अल्प विकसित देश नहीं है। ठीक है, अब ये जरूरी नहीं है कि एजुकेशन सिस्टम सिर्फ अच्छा हो तो बाकी चीजें भी देखी जाएंगी, जिसमें मृत्यु दर भी हो गया, निर्धनता दर भी हो गया, ठीक है, अगर जो मतलब साक्षरता दर भी हो गया, प्रजनन दर भी हो गया, स्वास्थ्य सेवाएं भी हो गई, ठीक है, और भी बाकी जो चीजें हैं इस देश के अंदर में किस तरीके से विकास कर रहा है, किस तरह ग्रो कर रहा है, किस तरह की आर्थिक व्यवस्था है, सारी चीजें देखी जाएंगी। उसके बाद यहाँ पे अल्प विकास को तय किया जाता है। तो आप ये बताइएगा मुझे कि पाकिस्तान जो हमारा पड़ोसी देश है, पड़ोसी मुल्क है, तो वो अल्प विकसित है या नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे अगले टॉपिक और बढ़ते हैं, संपूर्ण युद्ध। संपूर्ण युद्ध क्या होता है? मतलब पूरी तरीके से युद्ध में लड़ना, ठीक है, जहाँ पे जो भी आपके हथियार है ना, जो भी जो भी चीजें हैं उसका प्रॉपर तरीके से यूज करना, उसको संपूर्ण। आज का जो आधुनिक विश्व है, जहां पे अमेरिका, चीन, भारत और बाकी जो देश हैं आमने सामने खड़े हैं। क्या ये संपूर्ण युद्ध है? नहीं, ये संपूर्ण युद्ध नहीं है, ये मानसिक युद्ध तौर पे लड़ा जा रहा है, ठीक है। मानसिक तौर पे लड़ा जा रहा है मतलब क्या, आर्थिक व्यवस्थाओं के आधार पर, ठीक है, सामाजिक व्यवस्थाओं के आधार पर, धार्मिक व्यवस्थाओं के आधार पर लड़ा जा रहा है, राजनीतिक व्यवस्थाओं के आधार पर लड़ा जा रहा है। मानसिक युद्ध अभी चल रहा है हमारे विश्व के अंदर में, एज लाइक शीत युद्ध। शीत युद्ध भी कोई फिजिकली युद्ध नहीं था जहां पे बम बारूद लेकर सेना लड़ रही थी। फिजिकली शीत युद्ध क्या था कि एक ऐसी स्थिति थी ना, युद्ध जैसी स्थिति कि कभी भी युद्ध हो सकता है, पर युद्ध हो नहीं रहा था। सभी मान अपने दिमाग के अंदर में लड़ रहे थे कि भैया मुझे ये करना है, ये प्लानिंग करना है, ये मारना है, उसको इस तरह से करना है, तो वो शीत युद्ध कहलाता। तो एज लाइक संपूर्ण युद्ध मतलब जिसमें पूरी तरीके से युद्ध होना हो उसको हम संपूर्ण युद्ध कहते हैं। संपूर्ण युद्ध, टोटल युद्ध जिसे टोटल वॉर भी कहा जाता है, ठीक है। इसराइल और हमास का टोटल वॉर के अंदर में आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से संपूर्ण युद्ध कहते हैं। और जो आज का युद्ध है ना, आधुनिक युद्ध, ये राजनीतिक क्षेत्र के अंदर में, सामाजिक क्षेत्र के अंदर में, धार्मिक क्षेत्र के अंदर में, आर्थिक क्षेत्र के अंदर में लड़ा जा रहा है। किस तरीके से किसी देश के ऊपर में आर्थिक पाबंदी लगा दी गई, वो आर्थिक पाबंदी आर्थिक युद्ध के तौर पे जाना गया। किसी देश के सामान को हमने बाइकआउट कर दिया कि हम ये चीज़ नहीं लेंगे, वो आपका आर्थिक और सामाजिक क्षेत्र के अंदर में आ गया। आपने किसी तरह का अफवाह या साइबर अटैक करवा दिया, ठीक है, किसी देश के खिलाफ आपने इस इमेज बना दी कि प्रोपोगंडा सेट कर दिया कि ये देश ऐसा है, तो वो आपका युद्ध का क्षेत्र है। अब डिपेंड करता है कि इसके अंदर में कौन सा प्लेयर कितना मजबूत है, ठीक है। आज के समय में इसराइल को अगर आप देखोगे, हमास और इसराइल का वॉर चल रहा है, ठीक है। भले ही मैं इसराइल का सपोर्ट करता हूँ कि इसराइल का कॉन्सेप्ट अच्छा है, ये चीज़ें हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत और वो थोड़ा सा एक ना पॉजिटिव रहता है तो वो रह जाता है इसराइल का। पर अगर आप देखोगे तो इसराइल के जो भी मीडिया सोर्स है ना, वो बहुत तगड़ा है। जमीनी स्तर पर इसराइल भले ही हार रहा हो, ठीक है, बट अगर आप सोशल मीडिया के अंदर में देखोगे ना तो इसराइल का दबदबा अलग लेवल का है, ठीक है। चाहे उसका ना किसी भी तरीके से देख लो, क्योंकि जो बड़े बड़े जो कंपनी है ना वो इसराइल से ही बिलोंग करती है, ठीक है, पूरा गूगल से लेकर बाकी चीज़। और अगर कोई गूगल नहीं भी है ना इसराइल का, तो उसके अंदर में काम करने वाले लोग इसराइल के, जो इसराइल के लिए वहाँ पे वर्क करते हैं, ठीक है। ये चीज़ें समझ में आता है। उपभोक्तावाद क्या है भैया, तो कस्टमर जो होता है उसको उपभोक्तावाद किस तरह से क्या अधिकार बनाए गए, क्या चीज़ें होती है, रूल रेगुलेशंस क्या है, उसके बारे में बात की जाती है यहाँ पे। उपनिवेशीकरण मतलब जो गुलामी का दौर रहा, किस तरीके से उपनिवेश बनाया गया, ठीक है। उपनिवेशीकरण मतलब क्या होता है, किसी के ऊपर में निवेश करना, किसी के ऊपर में अपना अधिकार जमाना। निवेश करने का मतलब ऐसा नहीं है शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, निवेश करने का मतलब उस पर अधिकार जमाना। तो उपनिवेशीकरण का दौर, जैसे जो भी आ, मतलब <clears throat> ब्रिटेन, फ्रांस जैसे कंट्री थी जिन्होंने अपने छोटे देशों पे गुलाम बनाया, ठीक है, और उसका धन निकासी जैसी व्यवस्था, आर्थिक तौर पे उसको सोखा, उसको हम यहाँ पे उपनिवेशीकरण के तौर पे देखते हैं। गैर राज्य और अहिंसा के अंदर में क्या आता है, ऐसी हिंसा व्यवस्था जैसे राज्यों के अंदर में छोटी मोटी हिंसा व्यवस्था होती रहती है, उग्रवादी, माओवादी, ये सारी चीजें होती हैं, वो गैर राज्य और अहिंसा के अंदर में उसको हम काउंट।
ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला कुछ क्वेश्चन था, इसके अंदर में पाँच सात चैप्टर में से अलग अलग चैप्टर में से लिया गया था। हर एक टॉपिक को अगर आप थोड़ा सा टाइम दोगे तो अच्छा टॉपिक है, कई बार टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर बनकर आता है तो आप इजिली इसको एक्सप्लेन कर पाओगे। बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आता है आपका क्वेश्चन नंबर फोर, जहां पे हम बात करते हैं आधुनिक राज्य और जन कल्याण के बारे में। जन कल्याण होता क्या है? तो लोगों का भलाई करना, ठीक है, लोगों का भलाई करना, लोगों के भलाई के लिए जो भी कार्य किए जाते हैं, यहाँ पे जन कल्याण है या जन कल्याण या फिर कल्याणकारी राज्य सिमिलर है, ज्यादा इसमें डिफरेंस नहीं है, तो दोनों को समझ के चलो। जन कल्याण, जन मतलब होता है लोग, कल्याण मतलब उसका भलाई का कार्य करना। अगर आप लोगों की भलाई के कार्य कर रहे हो, लोगों की भलाई के कार्य के लिए कार्य कर रहे हो, तो आपका जन कल्याण कहलाएगा। ठीक है, आधुनिक राज्य और जन कल्याण के लिए नौकरशाही की भूमिका। आप अब इस तरीके समझो, कोविड का टाइम था भारत के अंदर में, आधुनिक राज्य मतलब तकनीक से लैस है, विज्ञान से लैस है, बौद्धिक लैस है, ठीक है, प्रॉपर तरीके से ये चीजें हैं, बौद्धिक ज्ञान सब कुछ है भारत के अंदर में। कोविड का टाइम चल रहा है, आधुनिक राज्य भारत है। अब जन कल्याण किस तरीके से, तो सरकार की जो योजनाएं हैं, ठीक है, वो किस तरीके से लोगों तक पहुंचेगी। वैक्सीन सरकार ने बनाई, लोगों तक कैसे पहुंचेगी, सरकारी सुविधाएं हैं कैसे पहुंचेगी, ठीक है, क्या चीज कैसे होने वाला है हॉस्पिटल के अंदर में, बाकी चीजों के अंदर में, रूल रेगुलेशन, ठीक है, लॉकडाउन, बंदी, सब कुछ कैसे क्या चीज चलेगा, तो सब कुछ किसके कंट्रोल में था भैया, तो नौकरशाही के करण के, ठीक है, जो ब्यूरोक्रेट्स थे उसके कंट्रोल में था। सरकार ने तो रूल रेगुलेशन बनाया ना, मोदी जी ने बोल दिया कि भैया कल से गेट बंद, सब लॉकडाउन है, घर में रहोगे, तो क्या मोदी जी सबको घर के अंदर में करने आए थे? नहीं ना, बिल्कुल नहीं ना। यहाँ पे जो पुलिस थे, आर्मी थी, वो उतरी सड़क पे, उसने किया, ठीक है। पुलिस आर्मी को कंट्रोल कौन कर रहा था भैया, तो कहीं ना कहीं I S I F S अधिकारी जो थे वो उनको कंट्रोल कर रहे थे, उनके हेड ऑफिसर कर रहे थे जो ब्यूरोक्रेट्स के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, समझ में आता है। जन कल्याण मतलब क्या कि जो भी रूल रेगुलेशन बनाए गए, जो भी वो योजनाएं बनाई गई लोगों तक, वो किस तरीके से लोगों तक पहुंचती है, लोगों के लिए जो योजनाएं बनी किस तरीके से पहुंचती है, फ्री राशन का हो, बाकी चीजें हो, किस तरीके से पहुंचाई गई, इसको हम लेकर यहाँ पे आधुनिक राज्य और जन कल्याण के लिए नौकरशाही की भूमिका के तौर पर दिखाते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, जहां पे हम बात करते हैं पूंजीवाद औद्योगिकरण से क्या अभिप्राय है, अल्प विकास की भूमिका की विवेचना कीजिए। इसके अंदर में भी सेम दो अलग अलग चैप्टर से क्वेश्चन लिए गए हैं। सबसे पहले अगर मैं देखूं पूंजीवाद औद्योगिकरण से क्या अभिप्राय है, तो देखो पूंजीवाद औद्योगिकरण के अंदर में एक ऐसा दौर शुरू हुआ जहां पे तकनीक, ठीक है, तकनीक विज्ञान को महत्व दिया गया, ठीक है, हम औद्योगिकरण की ओर बढ़े, इंडस्ट्रियलाइजेशन की ओर बढ़े, जिसके बाद हम किस तरह से तकनीकी तौर पर विकसित हो सके, वैज्ञानिक तौर पे किस तरह से विकसित हो सके, बौद्धिक तौर पे किस तरह से विकसित हो सके, आधुनिक विश्व के अंदर में कैसे हम विकास कर सके, इसका दौर शुरू हो जाता है। और जो आर्थिक व्यवस्था की होड़ लग जाती है, आर्थिक व्यवस्था मतलब क्या, आर्थिक पूंजी की होड़ लग जाती है कि हमें पैसे कमाने हैं, ठीक है, वैज्ञानिक तरक्की करनी, तकनीकी विकास की तरक्की करनी, वो होड़ लगती है, उसी को हम यहाँ पे पूंजीवाद औद्योगिकरण के तौर पे दिखाते हैं, ठीक है, समझ में आता है।
अल्प विकास की भूमिका की विवेचना कीजिए। तो मैंने अल्प विकास वाला तो आपको टॉपिक समझाया ही है, आप उसको देख सकते हो, वहां पे क्लियर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जहां पे हम बताते हैं यूरोप के विस्तार में प्रवसन, ठीक है, प्रवसन की प्रमुख भूमिका की विवेचना कीजिए। अब प्रवसन मतलब होता है क्या है, प्रवसन कह लो, प्रस्थान कह लो, ठीक है, विस्थापन कह लो, ये एक वर्ड के तौर पे हम इसको देख सकते हैं। यूरोप के विस्तार में, अब देखो यूरोप जो आज के समय फैला हुआ है ना, तो ऐसा नहीं है कि यूरोप के अंदर में, जैसे हम दिल्ली में रहते हैं, यूरोप को छोड़ देते हैं, हम छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, दिल्ली में रहते हैं हम, तो दिल्ली के अंदर में क्या दिल्ली के लोकल दिल्लीआइट हैं? आपको बहुत कम लोग मिलेंगे जो दिल्ली के अंदर में ही जन्मे हैं और दिल्ली के ही उनका खानदान रहने वाला है। जैसे हम बिहार में रहते हैं, हमारा बिहार में मेरे दादा दादी दादी उसके दादा के दादा, ठीक है, मतलब दस बारह जो पोस्टें होंगी ना, जो मुझे उम्मीद है वो बिहार में ही रही होंगी, ठीक है, एक तरीके से मैं मान के चलता हूँ। तो हमारा मदरलैंड क्या हुआ, बिहार हुआ, ठीक है। पर अब हम दिल्ली में आके रह गए, अब हमने यहाँ पे घर मकान बना लिया, यहाँ पे रह गए, यहाँ पे काम वाम कर, तो हम दिल्ली के नहीं हुए ना, हमने क्या किया, वहां से विस्थापित हुए, सॉरी बिहार से हम दिल्ली की ओर विस्थापित हुए अपने रोजगार के लिए, एजुकेशन के लिए, किसी ना किसी कारण से हम यहाँ पे विस्थापित हुए। और भी बाकी लोग भी दिल्ली के अंदर में देखोगे तो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट ऐसी आबादी दिल्ली की आपको मिल जाएगी जो विस्थापित है, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होकर आकर कार्य कर रही है और वहाँ पे रह रही है, ठीक है। तो यहाँ पे यूरोप का विस्तार किस तरह से हुआ, किस तरह से विस्थापित हुआ, ठीक है, ये आपको बताना है। लोग जैसे थे ना स्टार्टिंग से अगर आप देखोगे आधुनिक जो यहाँ पे प्राचीन सभ्यता से अगर देखोगे आप, तो यहाँ पे जो आरंभ में था ना खाना बदोश का जो समुदाय था किस तरह से विकसित होता था, किस तरह से एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करता था, तो मेन रीजन क्या होता था, भोजन की तलाश, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल की। तो अगर देखोगे आप आधुनिक मानवों के अंदर में किस तरह से जब देश विकसित हो रहा था मध्यकाल के बाद से, तो एक ना सूची रूप से ना विस्थापित नहीं हुए लोग कि एकदम प्रॉपर तरीके से फुल मैनेजमेंट में विस्थापित हो रहे हैं, जिसका दिल जहां किया जितनी मात्रा में किया वो वहां चले गए। समय के साथ में वो वहीं रहे, वहीं पे विकसित हुए, धीरे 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 विस्थापित होते चले गए। इस तरीके से यूरोप के अंदर में क्या भूमिका रही, किस तरह से बढ़ा यूरोप, वो आपको एक्सप्लेन विस्थापन को, ठीक है, जो लोग एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होते हैं, माइग्रेट करते हैं, वो आपको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन जहां पे हम बात करते हैं एक ध्रुवीय विश्व में राष्ट्र राज्य की व्याख्या करते हुए उत्तर प्रस्तुत कीजिए। अब एक ध्रुवीय विश्व होता क्या है, तो बहुत सारे इतिहासकार आपको ऐसे दिखेंगे जो एक ध्रुवीय विश्व को सपोर्ट करते हैं। टोटल तीन आइडियोलॉजी यहाँ पे आता है, एक ध्रुवीय विश्व, दो ध्रुवीय विश्व और बहुध्रुवीय विश्व। ये तीन आइडियोलॉजी आपको देखने के लिए। एक ध्रुवीय विश्व का एग्जाम्पल आपको अमेरिका दिखेगा, जहां पे उसका जो पावर है पूरे विश्व के अंदर में डोमिनेट करता है उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद उसकी जो पावर है पूरी तरह से डोमिनेट करती है पूरे विश्व के अंदर में, तो वो एक ध्रुवीय विश्व का एग्जाम्पल दिखाता है। दो ध्रुवीय विश्व का एग्जाम्पल अगर आप देखोगे तो उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले का जो दौर रहता है जहां पे शीत युद्ध चल रहा होता है, बाकी व्यवस्था रहती है, वो दो ध्रुवीय विश्व का आपको एग्जाम्पल दिखेगा, जहां पे एक तरफ अमेरिका था और दूसरी तरफ यूएसएसआर था, सोवियत संघ जिसे हम बोलते हैं।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको दो ध्रुवीय विश्व का आपको आइडियोलॉजी दिख जाएगा। तीसरा अगर आप देखें हम बहुध्रुवीय विश्व का आइडियोलॉजी, तो अभी अमेरिका भी है, ठीक है, चीन भी है, रूस भी है, और धीरे धीरे नए नए जो मतलब पावर ऑफ सोर्स है ना वो बनते जा रहे हैं, तो हम बहुध्रुवीय विश्व की आइडियोलॉजी यहाँ पे रखते हैं। ठीक है, तो तीन यहाँ पे आइडियोलॉजी बनकर आते हैं। अब एक ध्रुवीय में राष्ट्र राज्य की व्याख्या क्या है, किस तरीके से कर सकते हैं, तो बहुत सारे इतिहासकार है ना, उनका ये मानना है कि सबसे सफल जो व्यवस्था है ना वो एक ध्रुवीय व्यवस्था रहती है। एक ध्रुवीय व्यवस्था के अंदर में एक व्यक्ति के पास में ही पावर है। अगर आपका अपोनेंट है, कोई सामने में है, दूसरा बंदा है, तो आप उससे लड़ाई करोगे, ठीक है, पावर को लेकर लड़ाई होगा ही होगा, कंफर्म है भैया कि मैं ज्यादा शक्तिशाली तो मैं ज्यादा शक्तिशाली, तो उसको लेकर आप लड़ोगे, ठीक है। पर आप ही अकेले हो पूरे विश्व के अंदर में, आपका ही पावर है, सिर्फ आपके ही पावर का बोलबाला है, तो लड़ोगे किससे? तो वहां पे एक ध्रुवीय, तो वहां पे एक ध्रुवीय विश्व को ना ज्यादा सफल बताया जाता है अमेरिका के कॉन्सेप्ट में, कई सारे इतिहासकारों ने बोला। पर यहाँ पे एक ध्रुवीय भी बताया मैंने, बहुध्रुवीय भी बताया, द्विध्रुवीय भी बताया आपको कि क्या होता है। राष्ट्र राज्य की व्याख्या करें तो एक ध्रुवीय के कॉन्सेप्ट के अंदर में राष्ट्र राज्य, यहाँ पे दो अलग अलग टॉपिक है, दोनों को यहाँ पे मिला दिया गया है। फिर से राष्ट्र राज्य की अगर हम बात करें तो किस तरह से राष्ट्र और राज्य का निर्माण होता है। राष्ट्र राज्य का निर्माण करने के लिए देश का कैसे निर्माण होता है, सीमाओं की क्या जरूरत पड़ती है, क्षेत्र का क्या जरूरत है, कानून व्यवस्था किस तरह से हो सकता है, नियम कानून किस तरह से, सीमाएं किस तरह से तय की जाती हैं, ठीक है, वो सारा कुछ आपका आता है। राष्ट्र कैसे बनता है, तो जो भी क्षेत्र की सीमाएं हैं ना उसी को हम राष्ट्र के सीमाओं के तौर पे देखते हैं, ठीक है, वही इसकी उसको ही उसी से मिलकर यहाँ पे राष्ट्र बनता है, ये आपको एक्सप्लेन करना, ठीक है, समझ में आता है। क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर में पूछा गया ज्ञान की क्रांति और क्षेत्र में तकनीकी संचार सूचना प्रसारण की विवेचना कीजिए। अब देखो सूचना एवं प्रसारण ये अलग टॉपिक है, तकनीकी क्षेत्र ये अलग टॉपिक है, ज्ञान की क्रांति, मतलब ये सारे अलग अलग टॉपिक हैं, बट यहाँ पे एक में ही एडजस्ट भी हो सकता है। यहाँ पे हम बात करें ज्ञान की क्रांति क्षेत्र में तकनीक। अब देखो धीरे धीरे लोगों के पास नॉलेज आता था, औद्योगिक क्रांति शुरू हुआ, लोगों के पास में तकनीकी ज्ञान आया, तकनीकी तौर पे विकसित होते चले गए, नए नए तकनीक बना, कंपनियां बनी, फैक्ट्री बनी, और उस तरह से वो विकसित होते चले गए, ठीक है। धीरे धीरे संचार और सूचना प्रसारण का दौर शुरू हुआ, जहां पे किस तरीके से मैसेज, जो एक संदेश था, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा, संचार के माध्यमों को विकसित किया गया। आज के समय में हम व्हाट्सअप, फेसबुक जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हैं, जो इजी टू इजी है किसी से कनेक्ट करना, इजी टू कनेक्ट है, आप किसी को भी किसी भी समय कभी भी कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ये बन गया। आज वीडियो मैं अपने घर पे बना रहा हूँ दिल्ली में बैठकर, और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अलग अलग स्टेट से हैं। चलिए यहाँ पे गेम भी स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। गेम नहीं है, मतलब एक तरह से जानना चाहूँगा मैं कि जो आप वीडियो देखने वाले जितने व्यूवर्स हैं, कौन व्यूवर कहाँ से बिलोंग करता है, वो कमेंट करके जरूर बताएं कि वो इस जगह से, जिससे मुझे भी पता चले कि हमारी वीडियो को देखने वाले स्टूडेंट कहाँ कहाँ से हैं।
ठीक है, हम दिल्ली से वीडियो बना रहे हैं तो अब दिल्ली के स्टूडेंट तो देखेंगे ही देखेंगे, साथ ही साथ पूरे और भी वर्ल्ड के चाहें तो वर्ल्ड के देख सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या है भैया, तो ये संचार सुविधाओं के कारण, संचार सूचना प्रसारण के कारण से संभव है। और ये चीज़ें किसके कारण से हुई, तो ज्ञान के क्षेत्र के अंदर में क्रांति के कारण से हुई। तो ये आपको एक्सप्लेन करना है। ठीक है, समझ में आता है। मैंने ये पूरे क्वेश्चन पेपर को एक्सप्लेन किया। यहाँ पे सिर्फ देखने के लिए आठ क्वेश्चन है, बट यहाँ पे ना सोलह सत्रह से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे आपको अगर आप काउंट करोगे तो ज़्यादा क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएंगे। हर क्वेश्चन के अंदर में तीन चार पांच टॉपिक दे रखा है, तो वो मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया। आई होप सो आपको समझ में आया होगा। रिक्वेस्ट एंड में यही रहेगा आप सभी व्यूवर से कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम और अच्छे से मेहनत पाते हैं और अच्छी वीडियो हम ला के ले आते पाते हैं। ठीक है, तो सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं हमारे लिंक को, जिससे वो भी इन वीडियोस को देख सके, वो भी इसका बेनिफिट उठा सके। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं और रिक्वेस्ट यही रहेगा कि अगर आपके मन में कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, कोई क्वेश्चन है तो आप क्वेश्चन को रेज कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में और हम उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर में। Take care, all the best.